कि बर्गनाव के बच्चों को गुर्मानिंग आप देख रहे हैं कि पहला सरी जो हम एक पॉइंट एक का पिछले क्लास में अध्यान करेंगे इसमें जैसे आपका सबसे पहले प्रस्ट ने दिया हुआ है कि 1.2 से आपका कि नीचे दिए पहले कि आपको एक वर्या दिला दिला देता हूं कि आप उस बातों को एक वर फिर से अगर नहीं देखे हैं तो धेन कर लें ताकि आपको आगे के बहुत तरगी जनकारियां उससे हासिल हो सकती है और एक बात और आपको याद दिलाओंगा कि जब आप मेरे चैनल को देख रहे होते हैं तो सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे जो भी वीडियो अपरोड होंगे उसके नोटिफिकेशन मिलते रहेगा तो चलिए आपको शुरू करते हैं यहां कि कोशन नंबर वन में दिया हुआ है कि नीचे दिये का असब्सक्राइब करण का साथ लेकिन सथ्य और सथ्य लिखने का साथ हमें इसका कारण भी बताना पड़ेगा कि सथ्य क्यों है और सब्सक्राइब करना बनाती है परिमे और परिमे संख्याएं यह संख्याओं का वास्तिक संख्या बनाती है जो भी परिमे संख्याओं यानि सभी रिखेंगे सत्य है क्योंकि क्योंकि सभी परिमे सभी परिमे और परिमे संख्याओं आप परिमेंसंख्याएं यह विornay कि पूह बहुत सेंख्याओं का एक समुला नाथी ये संख्याओं का एकक रभास्टिक शेख करता है ऑश्षिक एक सट्सावर नाती है संख्याओं का कि वास्तविक संख्या बनाती है वास्तविक शंख्या बनाती है इसलिए क्या है कि सही 40 कि इस इतने कंकि यह उती है तो हम दूसरे बात को देखे है न दूसरे खंड में दिया है आपका दूसरे प्रस्न में दिया है कि संख्या रिखा का परते की बिंदू रूट एम के रूप में होता है यह संख्या रिखा का जो भी बिंदू होता है क्या या सही बात है संख्या रिखा का जितना बिंदू होता है क्या रूट एम के रूप में होता है तो नहीं ऐसा बात दूसरे परकार की जो संख्या होती है या संख्या रेखा पर होती है या दूसरे परकार की संख्या रेखा पर होती है इसलिए बात क्या हुआ यह असत्य हुए तो इसके बार देए तुसरी प्रश्णा इसके दिये हुए है कि प्रत्यक वास्तविक संख्या या कपर में संख्या होती है। तो इसको भी हम कहाते हैं कि गुलत बात है यानि कि यह भी असत्य होता है वास्त्य क्यों होता है इसका कारण आप समझ रहे हैं असत्य है क्योंकि परतेक यहां दिया गया संख्या रेखा अगर हम परतेक वास्तिक संख्या के परिमेश संख्या होती है तो इसमें परिमेश संख्या वास्तिक संख्या भी होती है वास्तिक परिमेश संख्या वास्तिक संख्या भी क्या होती है वास्तिक संख्या भी होती है इसलिए यह बात क्या हुआ यह आपका प्रत्यक वास्तिक संख्या होती है यह बात गलत है क्योंकि परिमे संख्या वास्तिक संख्या भी होती है यह सिर्फ परिमे की हम बात नहीं करेंगे परिमे की भी बात करेंगे कि परिमे भी वास्तिविक हो को सामने रखें आपको देखने में और समझने में और असानी होगा तो दूसरे प्रश्ण को देखें दूसरा क्या है कि देखें आपके दूसरे प्रश्ण में क्या दिये हुए है कि क्या सभी घनातमक कोणांको के बर्गमूल अपरिमें होते हैं किया सभी घमातमग्द पनांको के बर्णूल्ड अपर्ञमें होते हैं यदि नहीं तो एक ऐसे संख्या को तो होते हैं या तो ऐसे संख्या के क्या होते हैं को खराए है कर teams एक प्रिवे संख्या है और ऐसा नहीं है ते के ऩि turtles बर्गमूर का में धरन देना है कि जो क्या होता है कि परिमेशन क्या होता है तो हम एंसर में इसका लिखेंगे हाल में लिखेंगे कि नहीं क्या सभी गनात्मक पुर्णानकों के बर्गमूर कर में नहीं होते हैं और नहीं नहीं होते हैं साहीं कुणानकों के बर्गमूर अपने में नहीं होते हैंैं कुछ परिमे भी उते तो jc जीज़ पूछ रहा है कि नहीं होते हैं तो यह दिनल तो एक्सित सक्क्तिए अब उधारण देजिए तो हम उधारण के रूफ में लिख सकते हैं कि जैसे में अगर हम माल लेजे कि की डूरा लग रहा है यहां परीशन्ख्या हुआ है कि इसलिए अपरीशन्ख्या है इसलिए इसलिए अपरीस होते हैं परिमेज संख्या भी होते हैं तो इस तरह से आपका दूसरा प्रेश्ण शमाप्त हो रहा है और इसे कि अप्रत क्वात को किस प्रकार निरूपित किया कोज़ सकते हैं तो सबसे पहले आप इसमें लिखिए फल मैं अप कफी और कलब साथ में रखे रहे हैं मैं अगर पढ़ रहे हैं तो काफी बहतर है आपको समझने में भी कि रूट पांच पो शंख्या रखा पर नुरुपित करने के लिए यानि कि हम यहाँ कुछ भासाई बनाते हैं कि रूट पांच को संख्या रेखा पर निरूपित करने के लिए निरूपित करने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं निरूपित करने के लिए पहले हम एक रेखा खिशते हैं और उसके कुछ नाम दे देते हैं पढ़ने के लिए एक रेखा मालेजे कि की एल ही खिछते हैं ल मालेजे करते हैं एल खिछते हैं और यांसे इसका हम भैलू देते हैं जीनों यहां देते हैं एक यहां देते हैं दो यहां बढ़ते हुए आगे जा रहे हैं तो यहां पर अगर हम एल खीछते हैं उस रेखा पर एक समकोर्ट तिर्गुज हम बनाते हैं उस रेखा पर क्या करते हैं कि एक समकोर्ट तिर्गुज बनाते हैं कि कि संपोर्ट तिर्भुज आपका क्या होता है कि उस रेखा पॉल एक संपोर्ट तिर्भुज बनाते हैं और उसका नाम देते हैं संपोर्ट तिर्भुज बनाते हैं और संपोर्ट तिर्भुज में उसका नाम देते हैं कि तिर्भुज क्या देते हैं तिर्भूज जैसे मालेजे कि यहां से हम संपोर तिर्भूज बना रहे हैं लुट पांच है कि यहां से हम संपोर तिर्भूज बनाते हैं में ओणते हैं इसका नाम कुछ दिरेते हैं नाम क्या दते थे हैं तो इसका हम यह नाम करें देते हैं इसका बी-चीलो आरा जले देते हैं तो बार इसके बार यहाँ एक नाम और देदे हैं सीधा देदे हैं ठीख है तो तिरभूज का हो गया आपका ओ डी हो गया तिरभूज ओ अब यहाँ पर आपको करना है कि ओ ए दी इसमें आप क्या करते हैं कि जो बिंदू ये पॉर इस प्रकार संपोर बनाती है यहां देख रहें कि बिंदू एप और इस तरह से संपोर बनाती है कि यह संपोर जो है इसका हम कुछ नाम कुछ भैलू दे देते हैं यहां कि कोड़ पॉर इस प्रकार संपोर बनाती है कि इस प्रकार शंपोर बनाती है कि हम क्या करते हैं कि को एक भैलू हम दे देते हैं दो इकाई और एक के बिच में इसका भैलू कितना देते हैं दो इकाई देते हैं तो आप देख रहें कि संकौन तिर्भूज में पैथागुरस पर में से क्या होता है पैथागुरस पर में से आपका कड कमान नहीं मालूम है अधार का मालूम है और लंग का मालूम है तो कड कमान यानि कि ओ भी स्केल तू थू आब अ इसलिए पैथागुरस पर में से अगर हम चलते है तो पैथा gottaआ है उंगा है कड इसकल तू रूट हनगर नंक का वे एक क्तूयर ही जोटा देते हुआभ्याछ candidates सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें तो रूट पांच यहां पर अब संख्या रेखा और ओसी बराबर यानि ओ और का बराबर करते हैं यहां और आपका बराबर करते हैं इस लिए कि संख्या रेखा और और कि इसका है और वी गते रूट पांच हम इस तरह से काड़ते हैं जैसे यहां पर हमने दिखाया था इस तरह काड़ते हैं काड़ते हैं तब बिन्दू सी और परिमे संख्या इस तरह से बिन्दू जो सी हो रहा है इस तरह कि बिन्दू सी और परिमे संख्या बेनुसी किया है अब परिमेसंक्या रूप 5 को क्या कर रहा है यहां रूप 5 को निरूपित करता है बस यहां रूप से मेरे कमेंट बग्स में कमेंट जरूर करें त्याकि मैं समझ सकूं कि मेरे समझाने में और आपके समझने में कुछ अंतर हो रहे हैं और उस अंतर को हम दूर करने का और हम प्रयास करेंगे अब हम चलते हैं नेक्स्ट कोशन में क्या दिया हुआ है जैसे आप देखिए इसमें अगले कोशन क्या है है कि कागज का बड़ा सीट ले लिजिए घर पे आराम से ले लिजिए और सीट लेने के बाद निचे दी गई बीदी से कुछ काम करने हैं यह काम आपको समझे कि हम होमोर के रूप में देंगे कि यह काम आपको करने हैं आपको फिर दिकत होगी समझ में नहीं आएगा तो आप मुझे संपट भी कर सकते हैं तो इस तरह से ब्रगमुल सरफिल यानि कि रचना कीजिए और इस तरह से सरफिल को रचना करना है सबसे पहले कि बिंदुल जैसा सबसे को एक बिंदु यहां लीए वह विंदु है तो यह विंदुलिजी और एक लंबाई का क्थट कर के आप लंबाई का इक हम ल्या उन दिया लाम दे गया ऑफРЕल दो आपके स्वाल में whereby ऑ का रहाख़न ओपी यानि को और पी के हिसाथ समेल है यहाँ ज़ीटेक लंबाइज लंबवाले ओवाले ओपीटीया बिanki ओपीड़ा वन पर लम प्रक्रिया को जारी रखने के लिए आपको इसका एंसरी बता देता हूं कि इस परक्रिया को जारी रखने के लिए आपको क्या करने हैं इस परक्रिया को जारी रखते हुए आप O P N1 यानि कि आप O P N-1 और इस तरह से पर एक लामबाई वाला एक रेखा खंड खीच कर आप रेखा खंड P N यहां रेखा खंड खीच कर क्या कर सकते हैं P N-1 P N-1 या P N प्राप्ट कर सकते हैं कि आपका बहुत संख्याओं तक जा सकता है इस प्रकार आप बिंदू O से पी-1 P 2, P 3, P 4, P5, P 6, P 7, P 8 ऐसे करते हुए P N तक आप जाएंगे ठीक है तो दर्साने वाला एक सुन्दर सर्क्विल प्राप्त कर लेंगे जो आप अपने घर पे सिट पे करेंगे नेशी तुरुप से और आज के लिए हम इतना ही पे समाप्त करेंगे नेक्ट क्लास के लिए हम फिर अगले समय मिलेंगे तब तक के लिए गुड़ बाई